Hello everyone, you are welcome to best notes tutorial. और जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर मैं आप लोगों के लिए पर्यायवाची शब्दों की क्लास आज लेके आया हूँ। पर्यायवाची शब्दों के बारे में ये एक चीज़ है कि आप पर्यायवाची शब्द एक दिन में सारे याद नहीं कर सकते हैं। आप लोगों के पास में अगर 10 दिन है और 10 दिन की आपकी मैं स्ट्रैटेजी बताऊँ कि आपको कैसे इसमें बेहतर करना है, तो आप लोगों को सिंपली क्या करना है कि फ़र्स्ट इसमें कुछ वर्ड्स को फ़िल्टर कर लीजिए। फ़िल्टर उन वर्ड्स को कर लीजिए कि जो आपने आज से पहले ना सुने हो। आपको 200 प्लस वर्ड क्या कर लेने हैं, पर्यायवाची में 10 दिन में जोड़ लेने हैं। अब वो जुड़ेंगे कैसे वो मैं आप लोगों को अभी, बहुत सारे वर्ड्स तो आप लोगों को अभी याद हो जाएंगे जैसे जैसे हम क्लास में आगे बढ़ेंगे, तो आप लोगों को थोड़ा सा ध्यान से देखना है और कनेक्ट करने की कोशिश करनी है। जो भी मैं बोलूँगा उन बातों से आपको कनेक्शन बनाने की कोशिश करनी है और आपको याद हो जाएंगी चीज़ें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। और जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर मैं ऑलरेडी सारी चीज़ें लिख चुका था, इससे पहले मैंने पूरी क्लास बनाई थी। और ये देखिए नीचे मैं सारी क्लास बना चुका था ऑलरेडी, लेकिन हुआ क्या कि मैंने जैसे क्लास फिनिश की और देखा कि ऑडियो जो था जैक वो लगा हुआ नहीं था और ऑडियो रिकॉर्ड नहीं हो पाया था। तो मैं दोबारा आप लोगों के लिए पूरी क्लास बना रहा हूँ, तो काफ़ी मेहनत लगती है एक एक वीडियो को बनाने में। तो चलिए शुरू करते हैं। पर्यायवाची जो है, पहला जैसे अंग है, तो अब अंग क्या है कि जैसा हिस्सा हो गया, ऐसे वर्ड आप लोगों को याद हैं, जैसे अंश हो गया, हिस्सा हो गया, भाग हो गया। ये पहला मैंने आपको एग्जाम्पल के लिए समझाया था यहाँ पे कि अंश, हिस्सा और भाग, ये क्या है आप लोगों के इजीली आप कनेक्ट कर पाएंगे। जैसे अंग होगा अगर पूछा जाएगा तो अंश, हिस्सा और भाग को आप कनेक्ट कर पाएंगे। लेकिन अगर आप लोगों को पूछा जाए कि अवयव क्या होता है, ठीक है, तो जिसकी hindi थोड़ी सी भी वीक होगी उसे अवयव वर्ड समझ में नहीं आएगा। अब जैसे hindi की जिनकी ठीक ठाक है उन्हें समझ में आ जाएगा कि अवयव क्या होता है, पार्ट या भाग से रिलेटेड होगा। तो इसलिए हमें ऐसे वर्ड को निकाल लेना है बाहर जो हमें दिमाग में क्लिक नहीं करने वाला है। तो पहला वर्ड है आप लोगों का अवयव, वो आप लोग भाग या हिस्सा आप लोग ले सकते हैं। अब हम डायरेक्टली उन्हीं वर्ड को लिखेंगे, जैसे कि तम। तम किसके लिए यूज़ होता है? अंधकार के लिए यूज़ होता है, ठीक है। तो अंधकार के लिए तमस वगैरह आप लोगों को याद रहेगा। तो तमस से ही आप लोगों को याद रखना है। तमिश्रा भी एक वर्ड होता है, तमिश्रा। तो तमिश्रा वर्ड किसके लिए यूज़ होता है? अंधकार के लिए यूज़ होता है। और एक जो नया वर्ड है, बिल्कुल नया वर्ड आप लोगों के लिए, वो है ध्वांत। तो ध्वांत और तमिश्रा किसके लिए यूज़ होते हैं? तम के लिए या अंधकार के लिए। अब अगला वर्ड है आग। आग के लिए बाकी तो आप लोगों ने अनिल वगैरह देखा ही है, तो उसमें या अग्नि, ये बहुत इजी वर्ड्स हैं। तो आपने जो फिल्टर किया वो है वहनी। वहनी क्या है आप लोगों का, व इस तरह से ये वहनी वर्ड किसके लिए यूज़ होता है, आग के लिए यूज़ होता है। और दूसरा वर्ड जो है वो है वैश्वानर। वैश्वानर, वैश्वानर और वहनी किसके लिए यूज़ होते हैं, अग्नि के लिए। तो मैंने आप लोगों के लिए ये वर्ड फिल्टर किए हैं। और अगर आप लोग पूछते हैं बार बार कि कौन सी बुक यूज़ कर रहा हूँ, तो मेरे पास काफ़ी सारी बुक्स हैं, लेकिन जो मुझे बेस्ट लगी वो सामान्य ज्ञान, सामान्य hindi की एक बुक थी लूसेंट की, उससे मुझे लगा कि उसमें काफ़ी अच्छा अच्छे वर्ड्स दिए हुए हैं। तो आप लोग भी अगर बुक की बात करते हैं तो लूसेंट की सामान्य hindi में आप लोगों को सजेस्ट करूँगा। अन्वेषण, अन्वेषण, और अगर किसी को कोई और बहुत बहुत बेहतरीन बुक आप लोगों के पास में हो तो आप हेल्प के लिए, औरों के हेल्प के लिए कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। अन्वेषण जो होता है रिसर्च, ठीक है, ये वर्ड आप लोगों को पता है। इसके लिए एक वर्ड है आप लोगों का गवेषण। आप लोगों को ये याद रखना है कि गवेषण वर्ड किसके लिए यूज़ होता है, अन्वेषण या छानबीन के लिए यूज़ होता है। उसके बाद आता है अभिमान। अभिमान, अहंकार, घमंड, ये नॉर्मल वर्ड हैं अभिमान के लिए, लेकिन आप लोगों को याद रखना आत्मश्लाघा। तो आत्मश्लाघा, अब आपके आसपास अगर कोई आदमी है जिसे बहुत अभिमान है, जो बहुत घमंडी है, आप बोल सकते हैं कि उसके पास क्या है, आत्मश्लाघा। तो एक किसी आदमी से अगर आप रिलेटेड कर लेंगे इन वर्ड्स को, आ, किसी से आप रिलेशन बना सकते हैं अगर, तो आपको जल्दी से क्या हो जाएगा, याद हो जाएगा। और अभिमान के लिए ही एक और वर्ड यूज़ होता है, वो होता है दर्प, ठीक है। तो अब आगे चलते हैं। अमृत, अमृत के लिए बाकी वर्ड तो आप लोगों ने जो भी आप देखेंगे कॉमन वर्ड वो आप लोगों को याद होंगे, लेकिन आत्म अमृत के लिए एक वर्ड यूज़ होता है अमी। अमी वर्ड भी किसके लिए यूज़ होता है आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे, वो अमृत के लिए यूज़ होता है। तो अगर आप कभी भी पानी पियो तो बोलना पानी क्या है, अमी की तरह है। किसकी तरह है, अमी, ठीक है, अमी, अमी पानी, अमी पानी। तो पानी के लिए नहीं है, मीन्स पानी अमृत जैसा है, ठीक है। तो आप इसे थोड़ा सा कोरिलेशन गलत हो सकता है। तो अमी जो है वो अमृत के लिए यूज़ होता है। और वन, अब वन जो वर्ड है वो आप लोगों के लिए जंगल वगैरह तो कॉमन वर्ड है, लेकिन साथ में आप लोगों को याद करना अटवी और कांतार, अटवी और कांतार जो होते हैं वन के लिए यूज़ होते हैं। तो इसमें बहुत सारे वर्ड्स आप देखेंगे लूसेंट की अगर किसी पास बुक होगी, अब लूसेंट की बुक नहीं कोई भी बुक होगी तो उसमें पर्यायवाची तो वही लिखे रहते हैं। तो इसमें अगर आप लोग देखें तो आप लोगों के लिए क्या है, अटवी वर्ड नया होगा और कांतार वर्ड क्या होगा, नया होगा। तो इस तरह के जो वर्ड्स हैं उन लोग उनको आप लोगों को क्या कर लेना है, याद कर लेना है।
अब आगे चलते हैं, उसमें है आप लोगों का अश्व। अश्व आप लोगों को पता है घोड़े के लिए बोलते हैं, तो ये कॉमन वर्ड है आप लोगों का। लेकिन जो साथ में है वो है आपका घोटक। तो घोटक घोड़ा, घोटक घोड़ा, ये तो याद होगा आपका। और सैंधव, सैंधव जो है आ, एक दिमाग में, मतलब मैंने अभी जब वीडियो बना रहा था तो उस टाइम मैंने देखा कि सैंधव वर्ड मैंने भी पहली बार घोड़े के लिए पढ़ा था, ठीक है, आप लोगों को सिखाते सिखाते। तो जब मैं आप लोगों को पढ़ा रहा होता हूँ तो कई बार बहुत सारी चीज़ें मुझे भी सीखने को मिलती हैं। तो पढ़ाना एक ऐसी आर्ट है, अच्छी आर्ट है कि आप लोग खुद भी बहुत कुछ सीखते हैं उसमें, सिखाते सिखाते आपको बहुत सारी चीज़ें आप खुद सीख जाते हैं। तो मैंने आप लोगों को पहले भी बताया था कि आप लोग अगर प्रैक्टिस कर रहे हैं, कहीं एक पेज लीजिए, खुद को ही पढ़ाने की कोशिश कीजिए, उससे आपको डेफिनेटली काफ़ी सारी चीज़ें खुद भी याद हो जाएंगी। तो सैंधव, सैंधव सभ्यता में घोड़ा क्या कर रहा था, आप लोग खुद से क्वेश्चन कर सकते हैं। सैंधव सभ्यता का घोड़े से क्या लेना देना है, तो आप लोगों को याद हो जाएगा सैंधव। अब आ जाते हैं असुर। असुर जो है, असुर यातुधान और इंद्रारी, दो वर्ड हैं, इंद्रारी, ठीक है, आप लोगों को याद रखना है, ये वर्ड है आपका इंद्रारी। तो इंद्रारी, इंद्र, तो इंद्रो, इंद्र का क्या होता था, असुरों से, इंद्र जो देवता हैं उनसे काफ़ी बार मीन्स झगड़ा होता था या उनसे युद्ध होता रहता था। तो आप लोग इस तरह से इसे कोरिलेट कर सकते हैं, असुर इंद्रारी और यातुधान। और किसके लिए युद्ध होता था, धान के लिए, याद रख लिए कि यातुधान, धान के लिए असुरों का युद्ध होता था इंद्र से, तो इसलिए असुर से रिलेटेड हो जाएगा इंद्रारी। अनी, अनी जो है वो सेना के लिए यूज़ होता है, चमू, ठीक है, तो फौज। तो दो वर्ड याद हो गए आपके, देखिए अनी चमू। एक और वर्ड हमने या, अभी अभी याद किया था अमी, तो दो वर्ड याद हो गए आपके, ठीक है, एक हो गया अमी, वो तो हो, हो गया आपका अमृत के लिए, और एक है आपका अनी, तो अनी क्या है, वो आपका है फौज के लिए यूज होता है। आँख के लिए बाकी जैसे नेत्र हो गया, चक्षु हो गया, उसके अलावा क्या है अक्षी, अक्षी जो वर्ड है वो आँख के लिए यूज होता है। अब आ जाते हैं आंगन। आंगन को कैसे मैं याद करवा रहा था आप लोगों को, आंगन जीरा, आंगन में क्या गिरा हुआ है, जीरा गिरा हुआ है, आंगन में जीरा गिरा हुआ है, तो उस वो आप लोगों को याद होगा अजीरा, अजीरा आंगन, ठीक है। आकाश, आकाश अच्छा वर्ड है, और मीन्स उसके साथ में पुष्कर, पुष्कर सिंह धामी, तो देखिए पुष्कर सिंह धामी से आप लोगों को धा, धा पुष्कर सिंह धामी और अभ्र, ये भी याद रखिए अभ्र, ठीक है। अभ्र भी क्या होता है, आकाश के लिए यूज होता है। तो पुष्कर सिंह धामी क्या लेके आ रहे हैं, अभ्र लेके आ रहे हैं, अभ्रक, अभ्र, अभ्र लेके आ रहे हैं पुष्कर सिंह धामी और आकाश में उड़ रहे हैं। तो आप लोगों को ध्यान रहेगा क्योंकि आपके मुख्यमंत्री हैं। आनंद, आनंद, ये जो है प्रमोद, ये तो इजी वर्ड है वैसे। आम के लिए देखिए, आम के लिए क्या है, पिक बंधु सहकार, मीन्स सहकार वर्ड भी किसके लिए यूज़ होता है, आम के लिए यूज़ होता है। पिक बंधु भी किसके लिए यूज़ होता है, आम के लिए यूज़ होता है। तो हमें इस तरह से इसे याद कर लेना है कि जो हमारे बंधु सहकार हैं, बंधु सहकार आम लेके आ रहे हैं, बंधु सहकार क्या लेके आ रहे हैं, आम लेके आ रहे हैं। अब आ जाते हैं इच्छा। इच्छा जो है, इच्छा स्पृह, एक पोएम भी लिखी थी मैंने इस पर, एक कविता लिखी थी स्पृह पे, और स्पृह मीन्स होता है इच्छा। और इहा, अगर आप लोग पोइट्री लिखते होंगे तो आप लोग आप लोगों को पर्यायवाची अच्छे खासे याद हो जाते हैं, ठीक है। तो जैसे मैं कविताएँ लिखता हूँ तो उसमें पर्यायवाची शब्द कहीं ना कहीं बहुत हेल्प करते हैं लिखने के लिए। जो हमारे विचार होते हैं उनको एक अच्छा एक धारा प्रवाह, अगर आप कविता लिखना चाहते हैं तो आप लोगों को अच्छे पर्यायवाची आप लोगों के याद होने चाहिए। तो इसमें हो गया आपका स्प्रह, स्प्रह हो गया, इहा और वांछा, एक वर्ड आया था इच्छा के लिए क्या है, अब देखिए वांछित, ठीक है, तो उसी से वांछा से ही वांछित बना हुआ है, ध्यान दीजिए। वांछित किस, वांछित मतलब जो जिसकी इच्छा की गई है, तो वांछा से ही आप लोगों को वांछा वर्ड भी याद हो जाएगा, और इच्छा और स्पृह, स्पृह और इहा, ठीक है, तो इहा वर्ड मेरे भी नया था, आ, बाकी दो वर्ड तो इजी थे। तो जिन लोगों की hindi थोड़ी ठीक होगी तो इजीली कर, कर पाएंगे उसको। इसमें है आप लोगों का इंद्र, इंद्र का है मध्वा, मध्वा और यासव, यासव मध्वा, यासव और मध्वा। और इंद्र से ही आप लोगों को इंद्राणी आप याद रख सकते हैं, इंद्राणी, इंद्राणी, इंद्र के लिए क्या वर्ड यूज हुआ था, मध्वा, ठीक है। और इंद्राणी के लिए क्या यूज हो रहा है, मधवानी, मधवानी। उसके बाद आ जाता है ऋषि, ऋषि के लिए यूज हो रहा है यति और तत्वज्ञ, जिसे तत्व का ज्ञान है उसे कहेंगे हम तत्वज्ञ, तत्वज्ञ ऋषि। अब आता है आप लोगों का नेक्स्ट पत्नी। पत्नी के लिए घरनी वर्ड भी यूज होता है, घरनी। तो अगर आपकी वाइफ है तो उन्हें आप घरनी बोल सकते हैं। कपड़ा, कपड़ा के लिए वसन, तो आप लोगों को वसन वर्ड यूज करना है आज के बाद 10 दिन के लिए एटलीस्ट वसन वर्ड यूज कीजिए। एक आपके चारों तरफ जो चीज़ें हैं ना उन चीज़ों से कोरिलेट कर लीजिए इनको, और आप कोरिलेशन जितना अच्छे से कर पाएंगे उतना बेहतर चीज़ें आप लोगों को याद हो जाएंगी। बहुत बार मैं काफ़ी सारे वीडियोस में आप लोगों को बता भी चुका हूँ कि अगर आप कोरिलेशन बना पाएंगे चीज़ों का तो डेफिनेटली आप लोगों को लंबे टाइम तक याद रहेंगी। शायद कभी-कभी तो ऐसा होता है कि ज़िंदगी भर ना भूलें आप उस चीज़ को। कमल, कमल के लिए आप यूज कर, करते हैं जो वर्ड है वो है आप लोगों का उत्पल। अब देखिए उत्पल और उत्पल और कमल, उत्पल और कमल, दो, दोनों के दोनों एक जैसा आप लोगों को साउंड करेगा, उत्पल कमल। और दूसरा जो वर्ड है आप लोगों का, वो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे, वो है कज। तो कज वर्ड और उत्पल वर्ड किसके लिए यूज होते हैं? कमल के लिए। अब आता है कुत्ता। कुत्ता जो वर्ड है उसमें शुनक, शुनक और सारमेय। तो आप लोगों को कुत्ते जहाँ भी दिखे आपको उसे शुनक ही बोलना है या सारमेय ही बोलना है। तो अगर आपके घर में कुत्ता है तो उसका नाम ही शुनक रख लीजिए दस दिन के लिए, एटलीस्ट दस दिन के लिए आप शुनक उसे बोल सकते हैं। तो कुत्ता अगर आसपास है, आपकी गली में कोई है तो उसका नाम शुनक रख लीजिए, दूसरा कुत्ता है उसका नाम सारमेय रख लीजिए। तो जब हम लोग तैयारी कर रहे थे आर ओ आर ओ की, मैडम तैयारी कर रही थी, तो हम लोग यही किया करते थे कि चीज़ों को जहाँ दिख रहे हैं, अगर हमें पेड़ दिख रहे हैं, फूल दिख रहे हैं, चेयर दिख रही है, टेबल दिख रहा है, पेन दिख रहा है, कुछ भी दिख रहा है हमें, उस चीज़ को हम किसी न किसी चीज़ से कनेक्ट कर लेते थे। अगर आप पढ़ते पढ़ते सुबह से शाम तक चीज़ों का कनेक्शन के साथ में आप पढ़ेंगे और कनेक्शन बनाते जाएंगे तो अब आप लोगों के दिमाग में आ रहे होंगे यार इतने कनेक्शन कैसे याद कैसे रहेंगे, लेकिन ऐसा होता नहीं है। वो जिससे आपने कनेक्शन बना दिया है वो आपके सामने आसपास चीज़ें घूम रही होती हों अपने आप। और एक इससे क्या होता है कि दिमाग को बहुत फ्रीडम मिलती है, दिमाग फ्रेश रहता है। आप दिन भर बुक में सिर्फ रीडिंग करते हुए पढ़ते रहेंगे तो उससे क्या होगा, आपका जो ब्रेन है वो थोड़ा सा भारी भारी आपको फील होगा। लेकिन जो टेक्निक्स मैंने आप लोगों को बताई हैं उनको अगर आप फॉलो करते हैं, उनको आप अलग-अलग तरीके से पढ़ने की कोशिश करते हैं, तो डेफिनेटली आप लोगों को बहुत सारी चीज़ें इजीली याद भी हो जाएंगी और आप थोड़ा सा अच्छा भी फील करेंगे पढ़ते हुए। अब उसके बाद आता है कपोत। कपोत के दो वर्ड आते हैं, हारित और रक्तलोचन। ध्यान दीजिए कि जो कपोत है, जब भी हम कबूतर की बात करते हैं तो हमारे दिमाग में आता क्या है, हमारे दिमाग में सफ़ेद कलर आता है, ठीक है, सफ़ेद कलर आता है, लेकिन क्या वर्ड आ रहा है यहाँ पे, हारित। अब जब भी हमें हारित पूछा जाएगा, अगर वहाँ पे तोता आएगा तो हम उसे तुरंत तोते से क्या कर लेंगे, कनेक्शन बना लेंगे। अब ये बातें मैंने आपसे क्यों कही है, ये बातें इसलिए कही है कि इनकेस आपके पास ये वर्ड आता है तो आपको ये जो बात मैंने आपको कही है उसे आप लोग क्या कर सकते हैं, कनेक्शन बना के उस टाइम आपको याद आ जाएगी ये चीज़। रक्तलोचन, रक्त ना तो हरा होता है कबूतर, ना रक्त लाल होता है, लोचन ना तो रक्त लोचन है ना हरा है, फिर भी उसका नाम क्या है, हारित और रक्तलोचन है। सफ़ेद कबूतर को हम क्या बोल रहे हैं, लाल हरा बोल रहे हैं, ठीक है। तो ये इस तरह का जो कनेक्शन होता है, इस तरह की जो डिस्कशन होता है, आप यही डिस्कशन आप खुद के साथ भी कर सकते हैं। अब ये डिस्कशन कीजिए अपने आप के साथ, अपने आप, तो आप लोगों को चीज़ें बहुत लंबे टाइम के लिए याद हो जाएंगी। अब आ जाते हैं कल्प वृक्ष।
कल्प वृक्ष को हम मंदार वर्ड याद करेंगे। क्या याद करेंगे? मंदार, मंदार कल्प वृक्ष। उसके बाद आ गया आपके पास में काक, ठीक है। अब जैसे मैंने आप लोगों को अभी थोड़ी देर पहले बताया था कि घोटक, घोटक किसको कहा जाता है, तो आप इसे कमेंट बॉक्स में लिखिए तुरंत। अब देखते हैं कि कौन किस किस को ये वर्ड याद है कि घोटक जो मैंने कहा था वो किसके लिए कहा था, ठीक है। और एक वर्ड और कहा था मैंने, वो कहा था सैंधव। ये वर्ड मैंने, मैंने खुद ये अभी अभी सीखा है। तो सैंधव क्या था, आप लोगों को क्या आपको याद आ पा रहा है कि क्या था, ठीक है। और अ, मैंने एक आप लोगों के लिए आंगन के लिए, आंगन के लिए एक पर्यायवाची अभी अभी आप लोगों को बताया था कि आंगन में क्या गिरा हुआ था, आंगन में कुछ गिरा हुआ था, मैंने आप लोगों को बताया कि क्या चीज़ गिरा हुआ था। और जो असुर थे, असुर, असुर वो उनका एक इंद्र से रिलेटेड एक नाम था, ठीक है। यहाँ पे मैं पूरा नहीं लिख रहा हूँ, क्या आपको वो चीज़ें याद आ पा रही हैं? अगर वो चीज़ें आप लोगों को याद आ पा रही हैं, जैसे मैंने कहा आप लोगों को कि आम, आम के लिए मैंने एक वर्ड यूज़ किया था कि मैंने कहा था कि आपके जो बंधु हैं वो क्या लेके आ रहे हैं, ठीक है, बंधु। और एक दूसरा वर्ड मैंने याद <coughs> सॉरी दूसरा मैंने यहाँ पे याद करवाया था आपको, वो कौन सा था, तो आप लोगों को लिखना है। तो अगर आप लोगों को इस तरह से ये चीज़ें लास्ट में मैंने आप लोगों को अभी बताई और आप लोगों को रिलेट कर पा रहे हैं, तो इसी तरह से आप लोगों को खुद भी पढ़ना है, जिससे कि आप लोगों को चीज़ें अपने आप ही याद आनी शुरू हो जाए। तो ये एक टेक्निक थी आप लोगों को बताने के लिए कि किस तरह से आप पर्यायवाची याद कीजिए। अपने जो पर्यायवाची हैं उसमें 200 प्लस नए वर्ड अगर आप लोगों ने जोड़ दिए तो पर्यायवाची में कोई ना कोई टकरा जाएगा, या तो पुराने से आ जाएगा या नए से आ जाएगा, और आप लोगों को थोड़ा सा कॉन्फिडेंस भी आप लोगों का हाई रहेगा, और कॉन्फिडेंस बहुत बड़ी चीज़ है लाइफ में। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care, all the best.